दोस्तों, आज का जो वीडियो होने वाला है वो बेहद ही गरीब लोगों के लिए होने वाला है, जिनके पास पैसे नहीं है, बहुत गरीब हैं, कोई काम धंधा नहीं है, कोई जॉब नहीं है, वो कुछ करना चाहते हैं, चाहते हैं कि हम कुछ पैसे कमा लें, कोई बिजनेस करके या फिर कोई नौकरी करके जो है मैं कोई पैसे कमा लूँ, अच्छे खासे पैसे कमा लूँ, तो उन लोगों के लिए ये वीडियो जो है बहुत ही परफेक्ट होने वाला है। आप वीडियो को बिल्कुल ध्यानपूर्वक देखिएगा। और जी हाँ दोस्तों, जिनके पास पैसे हैं उन लोगों से ये बिजनेस नहीं होने वाला है, वो जो है कोई और बिजनेस कर सकते हैं। उनके लिए पीछे चैनल पे बहुत सारा वीडियो है, आप उस वीडियो को देख के आप अच्छे खासे पैसे कमा सकते हो। पैसे इन्वेस्ट करके, यानी कि पैसे लगा के, फैक्ट्री लगा के बहुत सारे पैसे आप कमा सकते हो। वैसा बहुत सारा वीडियो है, आप पीछे चैनल पे जाके देख सकते हैं मेरे चैनल पे। और अभी जो है ये वीडियो जो है वो गरीब लोगों के लिए होने वाला है, जो भाई गरीब है, पैसे नहीं है, आगे समझ में नहीं आ रहा है क्या करें। सबसे बड़ी ये बात होती है कि जब गरीबी आती है ना, जब पास से पैसे चले जाते हैं, एक भी रुपए नहीं रहते हैं, तब जो है दिमाग काम करना बंद कर देता है। समझ में नहीं आता है कि मैं करूँ तो क्या करूँ, कहाँ से कुछ पैसे कमाऊँ। अगर पर डे मैं पाँच सौ रुपये भी कमा लेता ना, बहुत ही अच्छा रहता। जब पैसे नहीं रहते हैं तो दिमाग में ये सारी बातें आती हैं, लेकिन क्या करना है ये सूझता नहीं है, ये समझ में नहीं आता है क्या करें, कहाँ जाएं, कैसे करें। तो मैं उन लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ, लगातार मेहनत कर रहा हूँ और मेहनत करके रिसर्च करके उन लोगों के लिए वीडियो लाते रह रहा हूँ कि जैसे मतलब जो लोग भी इस प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं, इस तरीके का कोई प्रॉब्लम है, तो वो इस तरीके का जो है बिजनेस कर सकते हैं, पैसे कमा सकते हैं, अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं। जब आपके पास कुछ पैसे आ जाएं, थोड़े बहुत पैसे जब आप कमा लें, तो आप चाहे तो बिजनेस को चेंज कर सकते हैं, कोई बड़ा बिजनेस, कोई दूसरा बिजनेस कर सकते हैं। लेकिन स्टार्टिंग में जो है आप पैसे कमाना कैसे शुरू करेंगे, क्योंकि सबसे बड़ी बात है कोई भी बिजनेस करना है तो उसके लिए पहले आपके पास पैसे होने चाहिए। और पैसे आएंगे कहाँ से, क्योंकि जो लोग गरीब हैं उनको तो कोई उधार भी नहीं देता है। कहीं से आप अगर कर्ज मांगोगे वो भी नहीं देगा, वो सोचेगा कि इसके पास तो पैसे है नहीं तो फिर पैसे लौटाएगा कहाँ से। वो लोग जो है वो बिना पैसे के जो है कैसे कोई बिजनेस कर सकते हैं, पैसे कमाना शुरू कैसे कर सकते हैं बिना पैसे, क्योंकि जब तक आपके पास पैसे आएंगे नहीं आप कुछ और कर नहीं पाइएगा। तो मैं उन लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ और लगातार मेहनत कर रहा हूँ। तो वीडियो आप चाहे जो कोई भी देख रहे हो, ये तो मुझे नहीं पता है कि कौन वीडियो देख रहे हैं, लेकिन आप इस वीडियो को जो है पूरा ध्यानपूर्वक देखिएगा, बिल्कुल इत्मीनान से, शांति से इस वीडियो को देखिएगा। एक दो बार वीडियो देखिएगा, आपको सारी बातें समझ में आ जाएगी। क्योंकि मैं बहुत ही सरल भाषा में लोगों को समझाने की कोशिश करता हूं, ऐसे समझाने की कोशिश करता हूं कि आपके दिमाग में जो है मेरी बिजनेस आइडिया जो है एकदम बिल्कुल फिट बैठ जाए। तो ये बिजनेस भी है, बहुत ज़्यादा झंझट नहीं है, आसानी से इस बिजनेस को आप करिएगा और करके इसमें अच्छे खासे आप पैसे कमाइएगा। तो आपके दिमाग में जो है कोई भी बात चल रहा हो, थोड़ा देर के लिए आप निश्चिंत होकर इस वीडियो को देखिए। उसके बाद से जो है आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएगा कि इस बिजनेस को करके हम कैसे पैसे कमा सकते हैं। दोस्तों वीडियो को शुरू करेंगे उससे पहले आपसे बिल्कुल छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप लोगों के लिए इतना मेहनत कर रहा हूं, दिन रात मेहनत कर रहा हूं, तो बस आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस जरूर करना, क्योंकि बेल आइकन को जब आप प्रेस करोगे तभी मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगा, जो भी वीडियो बनाऊंगा बिजनेस से रिलेटेड, उसका नोटिफिकेशन जो है आपको जाएगा, आपके फ़ोन पे जाएगा, तो फिर आप मेरे अगला वीडियो जो है देख पाएंगे। तो अगले बिजनेस का जो है प्रोसीजर है, अगला बिजनेस कौन सा होने वाला है आप समझ पाएंगे। हो सकता है कि ये बिजनेस आपको पसंद नहीं आए, लेकिन इसके बाद जो बिजनेस वाला वीडियो जो मैं अपलोड करूँ, हो सकता है कि वो आपके लिए कारगर साबित हो जाए।
उस बिजनेस को करके आप अच्छे खासे पैसे कमा लो। तो आप मेरे साथ जुड़ो और मैं आप लोगों को ऐसे ही लगातार जो है नए नए बिजनेस आइडियाज और छोटे छोटे बिजनेस आइडियाज भी आप लोगों को देते रहता हूँ और बड़ा बड़ा बिजनेस के बारे में भी आप लोगों को बताते रहता हूँ। तो आपको छोटे से बड़े लेवल पर कैसे जाना है ये सारी बातें मैं बताऊंगा। गरीब हो अमीर तक का सफर जो है आपको कैसे तय करना है मैं आप लोगों को हमेशा बताते रहता हूं। तो हो सकता है कि ये वीडियो पसंद नहीं आए, अगला वीडियो पसंद आएगा, या फिर पीछे चैनल पे बहुत सारा वीडियो है उसमें से कोई पसंद आ जाए। तो आप थोड़ा सा मेहनत करो, अपने फ़ोन पे जो है वीडियो देखते रहो। और चलिए हम आप लोगों को आज का जो बिजनेस होने वाला है, आज का बिजनेस कैसे शुरू करेंगे उसके बारे में बताते हैं। दोस्तों आज का जो बिजनेस है, आप बेहद गरीब हो, आपके पास पैसे नहीं है, कोई टेंशन नहीं है, आप पहले बिजनेस को समझो कि कैसे शुरू करेंगे। आपको दोस्तों क्या करना होगा कि आपके अगल बगल में जो भी बड़े शहर हैं, अगर कहीं आप शहर में रहते हैं तो आपके लिए बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आप पैसे कमा सकते हो। लेकिन अगर कहीं आप गांव से हो, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मेरे भाई हैं जो दूर गांव में रहते हैं, उन लोगों के पास कोई जॉब नहीं है, कुछ नहीं है, वो लोग भी सोचते हैं कि हम पैसे कैसे कमा लें। मैं सबके लिए बताना चाहता हूं कि आप गांव से रहते हो या फिर शहर में रहते हो, आपके नज़दीक में जो भी बड़ा शहर हो, जो बड़ा शहर हो जहाँ पे मतलब पॉपुलेशन ज़्यादा हो, लोग ज़्यादा रहते हो, क्योंकि पैसे कमाओगे आप वहीं पे जहाँ पे लोग ज़्यादा रहते हो। तो आपको क्या करना है कि उस शहर में आपको जाना है और उस शहर में जहाँ होलसेल मंडी होती है, होलसेल मंडी मैं आप लोगों को इसलिए बता रहा हूँ कि होलसेल मंडी का मतलब होता है कि वहाँ पे हर एक चीज़ जो है आपको होलसेल प्राइस पे मिलता है और होलसेल में ही मिलता है। आप एक पीस खरीदना चाहोगे आपको नहीं मिलेगा, होलसेल में आपको अच्छे रेट में सारी चीज़ें मिल जाएंगी। आपको जो चीज़ भी खरीदना होगा आपको वहाँ पे जाना होगा और उस मार्केट में जाने के बाद आपको पता करना होगा, आप किसी ठेले वाले, रिक्शे वाले, किसी से भी पूछ लीजिए कि भैया हमको जो है होलसेलर लोगों के पास जाना है, होलसेल मंडी में जाना है, वो लोग आपको बता देंगे। वहाँ पे जाने के बाद आपको क्या करना होगा कि आप आपको जो है खिलौने के होलसेलर को पता करना होगा। जी हाँ दोस्तों, जो बच्चों के लिए छोटे-छोटे खिलौने आते हैं, बड़े-बड़े खिलौने आते हैं, उसके होलसेलर को पता करना होगा आपको। जी हाँ, आपको बस इतना ही पता करना है कि कौन से है जो बड़े होलसेलर है जो अच्छे रेट में हमको खिलौने दे देंगे। आपको उनके पास जाना है, अच्छे अच्छे खिलौने जो बच्चों को देखते ही पसंद आ जाए, आप छोटे-छोटे वहां से जो है आपको होलसेल रेट में जितना हो सके 2000, 3000, ये नहीं कह रहा हूं कि आप 10,000 का खरीद लो, आप 1500 से लेके 2000 और 3000 तक आप जो है वहां से खिलौने आप ले सकते हो। और आपको छोटे-छोटे अच्छे-अच्छे खिलौने जो है बस आप वहां से खरीदिए और खिलौना खरीदने के बाद आपको वहां से होलसेल रेट में मिलेंगे। और खिलौनों का रेट आप अंदाजा भी नहीं कर सकते हो, इतना कम में मिलता है। और उस खिलौने को आप खरीद के फिर आपको क्या करना है, मार्केट में कैसे सेल करना है, मैं आपको ये बात बता रहा हूँ। और इसमें आपको अच्छा खासा मुनाफा होगा, आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक देखिएगा, थोड़ा सा भी बेचैन मत होइएगा। वहां से खिलौने जो है आपको अच्छे तरीके से पैक कराने हैं और पैक कराने के वहां से आपको निकलने हैं जहां पे डॉक्टर लोगों का जो है वो क्लिनिक वगैरह होता है, हॉस्पिटल वगैरह होता है, जहां पे बच्चों का जो हॉस्पिटल हो, बच्चों का जो क्लिनिक होता है, हॉस्पिटल होता है, उसके बाहर फुटपाथ पे जो है आप खिलौने का जो है स्टॉल लगा सकते हो और लगा के वहाँ पे अच्छा खासा बिक्री कर सकते हो, क्योंकि वहाँ पे जो है बहुत सारे बच्चे जाते हैं और बच्चे जब कहीं पे जाते हैं तो उनको खेलने के लिए कुछ चाहिए।
जब खेलने के लिए चाहिए तो आप खिलौनों का जब स्टॉल लगाओगे, खिलौनों का दुकान लगाओगे, बच्चे देखेंगे आपके खिलौने पसंद आएंगे, वो जाके अपने पेरेंट्स से बोलेंगे, पेरेंट्स जो है आपको खिलौने खरीद के दे देंगे। तो आप वहाँ पे लगा सकते हो। रेलवे स्टेशन पे जो है आप खिलौनों का जो है वो आप सेल लगा सकते हो। या फिर कहीं अगर मेला लग रहा है, मेला बाजार वगैरह में जहाँ पे बच्चों का आना जाना ज़्यादा रहता है, उस जगह पे आप अपने स्टॉल को, अपनी दुकान को जो है लगाओ। या फिर जहाँ बच्चों की स्कूल है, बच्चों के छोटे छोटे बच्चों के जहाँ पे स्कूल है, वहाँ पे आप इसको लगा सकते हो। आपको बस छोटा सा एक स्टॉल लगाना होगा, एक टेबल रखना होगा, प्लास्टिक वाला टेबल, उस पर अपने सारे खिलौने लगा दीजिए, एक चेयर लेकर वहाँ पे बैठ जाइए। आप चाहें तो उसको जो है एक दाम भी कर सकते हैं, यानी कि पचास रुपये में जो मन करे ले लो, या फिर सौ रुपये में जो मन करे ले लो। जिस तरीके के आपके खिलौने का रेंज हो, जैसा रेंज हो, उस तरीके से आप उसको जो है सेटअप करके और सेल कर सकते हैं। या फिर आप बार्गेनिंग भी कर सकते हो, और अलग-अलग रेट के हैं तो आप बार्गेनिंग करके भी सेल कर सकते हो। इसमें आपको क्या होता है दोस्तों कि ये चीज़ें जो है बहुत ही आसानी से मार्केट में सेल हो जाती है। इसमें मुनाफा जो है बहुत ही तगड़ी मुनाफा होती है, बहुत ज़्यादा मुनाफा होता है। जो खिलौने आप मार्केट से जो है जो दस रुपये में खरीदेंगे, प्रति पीस दस रुपये में खरीदेंगे, वो खिलौने जो है आप मार्केट में सत्तर रुपये, अस्सी रुपये, सौ रुपये तक जो है आप सेल कर सकते हैं, साठ रुपये तक सेल कर सकते हैं। तो वो खिलौने के ऊपर डिपेंड करता है कि खिलौने जो है किस साइज के हैं, कैसे हैं, दिखने में कैसे हैं। तो आप इस तरीके के छोटे-छोटे खिलौने, बच्चों के लिए छोटे-छोटे खिलौने खरीद के आप उसको सेल करो, अच्छा खासा प्रॉफिट कमाओ। बस बिजनेस का एक शुरुआत करो, छोटा सा शुरुआत, क्योंकि आप गरीब हो, बस पहले आपके पास पैसे आने चाहिए। जब आपके पास, जब आपके पास दो हज़ार, चार हज़ार, दस हज़ार ऐसे करके जब पैसे हो जाए, दस पंद्रह हज़ार रुपए जब आप कमा लो, आपकी सेविंग जो है सब खर्चे छांट की सेविंग जब आपके पास दस पंद्रह हज़ार हो जाएंगे, उस दिन आप फिर मेरे चैनल पे जो है कोई दूसरा वीडियो देख लीजिएगा। बहुत सारा वीडियो है जो आप पंद्रह हज़ार बीस हज़ार रुपये लगा के अच्छे खासे बिजनेस कर सकते हैं। फिर आप कोई दूसरा बिजनेस कर लो, अगर नहीं पसंद आता है तो, नहीं तो इसी को जो है थोड़ा सा और स्टैंडर्ड तरीके से और बड़ा तरीके से जो है इसको भी कर सकते हो, और करके बहुत दूर तक आप इसको लेके जा सकते हो, अच्छा खासा प्रॉफिट आप कमा सकते हो। दोस्तों बिजनेस आइडिया आपको कैसा लगा वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्योंकि आप लोगों के लिए एक वीडियो तैयार करने के लिए बहुत सारा मेहनत करना पड़ता है, बहुत रिसर्च करना पड़ता है कि आप लोगों को जो है किस तरीके से जो है कोई छोटा सा बिजनेस दिया जाए जिसमें पैसे बहुत कम लगे और पैसे कम लगा के आप अच्छे खासे फायदे जो है आप कमा सको। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, क्योंकि अगला वीडियो और भी इंपॉर्टेंट होगा, वो आपके फ़ोन पे जा सके तो आप जो है बेल आइकन जो है वो जरूर ही ऑल ऑल ऑप्शन ओके कर दीजिएगा। और हम मिलेंगे नए वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए दीजिए ये नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। लेकिन दोस्तों बिजनेस जरूर कीजिएगा, ऐसे खाली बैठने से कुछ नहीं होगा मेरे भाई।